Hello and welcome everyone. आज हम पढ़ेंगे क्लास सेवेंथ का motion and time chapter, लेकिन उससे पहले जरा मोटू लाल और चीकू के क्लासरूम में चलते हैं। हेलो बच्चों, कैसे हो? मोमो खाता हूँ चटनी लगा के। आज हम पढ़ेंगे एक नया चैप्टर। अरे सर, आज हमें आप motion and time chapter पढ़ा दो, मैंने सुना है बड़ा इंटरेस्टिंग चैप्टर है ये। अरे मोटू लाल, तुम लूज Motion लूज Motion क्यों बोल रहे हो? लूज Motion हो गए हैं तो घर पर रहते तुम, यहाँ क्या कर रहे हो क्लास के अंदर? अरे सर, मैं motion and time बोल रहा हूँ, लूज Motion नहीं बोल रहा। मुझे लगता है इतने मोमोज और मोमोज की चटनी खा खा कर आपके कान खराब हो गए, और खा लो मिर्च की चटनी।
<laughs> मजे आ गए, अब मोमो सर को कुछ भी नहीं सुनाई देगा, हम खूब मस्ती कर सकते हैं। मोमो सर, मैं आपके टकले पे तबला बजाना चाहता हूँ।
अरे चीकू, मुझे अच्छे से सुनाई नहीं दे रहा, जरा मेरे पास आकर बताओ क्या बोलना चाहते हो।
<laughs> अब तो मैं पकड़ा जाऊंगा, मोटू लाल को फंसा देता हूँ। सर, ये मोटू लाल बोल रहा है कि आपके सर पर ये लूज Motion करना चाहता है, पकड़िए इसको, इसके घर पर फोन करिए, सस्पेंड करवाइए स्कूल से।
अरे मोटू लाल, तुम तो बड़े ही गंदे बच्चे हो, चलो प्रिंसिपल ऑफिस में, आज ही मैं तुम्हें स्कूल से बाहर निकलवाता हूँ। बच्चों, जब तक मैं प्रिंसिपल ऑफिस जा रहा हूँ, मन्नू भैया से motion and time पढ़ लो। आखिरकार Motion क्या होता है? कोई भी ऑब्जेक्ट अगर अपनी पोजीशन चेंज कर रहा है विद रिस्पेक्ट टू टाइम, तो हम लोग बोलते हैं इट इज मूविंग और इन Motion. तो यहाँ पर ये जो बच्चा है, I hope आप सब जानते होंगे, कमेंट करना अगर आप सबको पता है। अब ये जो बच्चा है, मान लो एक मिनट पहले यहाँ पर था, फिर एक मिनट बाद यहाँ पर आ जाता है, तो हम क्या बोलेंगे कि टाइम के साथ साथ इसकी पोजीशन चेंज हुई है, मतलब कि ये किस में था, Motion के अंदर था। Motion कितने टाइप के होते हैं? डिफरेंट डिफरेंट टाइप के Motion होते हैं। एक होता है लीनियर Motion, इसको स्ट्रेट Motion भी बोलते हैं, बट आपको क्या बोलना है, लीनियर Motion. कभी भी कोई भी ऑब्जेक्ट स्ट्रेट लाइन के अंदर ट्रैवल करे तो बोलेंगे हम लीनियर Motion. फिर आता है सर्कुलर Motion. कोई भी ऑब्जेक्ट अगर सर्कल वाले पैटर्न में ट्रैवल करे तो उसको बोलते हैं हम सर्कुलर Motion. जैसे यहाँ पर एक रोप से हमने बॉल को बांध लिया और गोल गोल उस बॉल को घुमाया, फिर बोलेंगे हम लोग ये किस Motion में थी, सर्कुलर Motion के अंदर थी। फिर कर्वीलिनियर Motion भी होता है, जैसे आपने एक बास्केटबॉल को उसके हुप में फेंका या फिर नेट में फेंका, तो यहाँ से जब आप बास्केटबॉल को फेंक रहे हो तो देखो कैसा बन रहा है, कर्व बन रहा है, सर्कल नहीं बन रहा। कुछ लोग सर्कुलर समझ लेते हैं ऐसे Motion, नहीं, it is curvilinear Motion, curve बन रहा है। ये कोई ऐड नहीं है, आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देनी है। एजुकेशन को इजी और अफोर्डेबल बनाने के लिए हमने एक इंपॉर्टेंट स्टेप लिया है। आपके लिए हमने रेडी करा है स्पेशल कंटेंट जो आपके एग्जाम में बहुत हेल्प करेगा।
इसमें आपको मिलेंगे चैप्टर वाइज टेस्ट पेपर, हर चैप्टर के नोट्स, साथ में कंबाइंड टेस्ट पेपर्स और प्रायोरिटी डाउट क्लियरिंग। इसके साथ साथ और भी बहुत सारे बेनिफिट्स आपको मिलने वाले हैं सिर्फ और सिर्फ 299 के मेंबरशिप प्राइस में। सब्सक्राइब के साथ में ज्वाइन के बटन पे क्लिक करके आपको ये मेंबरशिप परचेज करनी है। ये प्राइस लिमिटेड टाइम के लिए है। अरे वाह भैया, इतने कम प्राइस में इतनी सारी चीज़ें, मैं तो अभी मेंबर बन जाता हूँ। फिर इसके बाद हमें पढ़ना है स्लो एंड फास्ट मोशन। देखो दो बच्चे हैं जो रेस कर रहे हैं, अब इन दोनों बच्चों में से रेस को जीता कौन, कैसे पता लगाएंगे हम लोग? आपका आंसर होगा सर जिसकी स्पीड ज़्यादा होगी, तो जो फास्ट मोशन के अंदर होगा वो जीत जाएगा रेस को। अच्छा, स्पीड कैसे डिसाइड होगी? स्पीड कैसे हम लोग डिसाइड करेंगे किसकी ज़्यादा है? मतलब स्पीड उसी बच्चे की ज़्यादा होगी जो डिस्टेंस ज़्यादा कवर कर चुका होगा, रेस में सबसे आगे होगा, सबसे ज़्यादा उसने दूरी तय कर ली होगी। तो हम क्या बोल सकते हैं कि एक बच्चा जिसने सबसे ज़्यादा दूरी तय करी है सबसे कम समय के अंदर वो जीत गया रेस, उस, क्योंकि उसकी स्पीड क्या थी, ज़्यादा थी। तो स्पीड क्या है, स्पीड किस चीज़ के ऊपर डिपेंड है? स्पीड डिपेंड है डिस्टेंस और टाइम के ऊपर। ध्यान देना फिर से, ये दो बच्चे थे, इन दोनों की रेस हो रही थी, तो इन दोनों बच्चों में से इस बच्चे की स्पीड क्या थी, ज़्यादा। अब स्पीड को अगर हम समझें तो स्पीड का मतलब यही है कि इस बच्चे ने कम समय के अंदर, मतलब ये बहुत तेज़ भाग रहा था, कम समय के अंदर ज़्यादा डिस्टेंस कवर करा, इस वजह से हमने बोला है कि इसकी स्पीड ज़्यादा है। It is distance moved by an object in a unit time is called speed. मतलब कम समय के अंदर अगर आप ज़्यादा डिस्टेंस कवर कर रहे हो तो आपकी स्पीड तेज है। कम समय के अं-, ज़्यादा समय के अंदर आप डिस्टेंस भी बहुत कम कवर कर पा रहे हो तो आपकी स्पीड क्या है, स्लो है। स्पीड की हेल्प से हम लोग ये डिसाइड कर पाते हैं कि कौन सा ऑब्जेक्ट फास्ट मूव कर रहा है। जैसे इन दोनों बच्चों में फास्ट कौन मूव कर रहा है, जिसकी स्पीड ज़्यादा होगी वो फास्ट मूव कर रहा है। बेसिक यूनिट स्पीड की क्या होती है, मीटर पर सेकेंड। लेकिन सर ये कैसे निकाली आपने? जो स्पीड है मैंने क्या बोला, किस चीज़ के ऊपर डिपेंड करती है, डिस्टेंस और टाइम के ऊपर। जैसे ये बच्चा था, ये डिस्टेंस ज़्यादा कवर कर रहा था कम समय के अंदर, इस वजह से हमने बोला था इसकी स्पीड ज़्यादा है। अब डिस्टेंस की यूनिट क्या होती है, मीटर, टाइम की क्या होती है, सेकेंड। तो स्पीड की यूनिट क्या हो जाएगी, मीटर पर सेकेंड। मीटर पर सेकेंड आएगी स्पीड की यूनिट। तो इस तरीके से हमारा स्पीड का फॉर्मूला आता है।
Calculate speed of an object which has travelled 100 metre distance in 10 seconds. एक ऑब्जेक्ट है जिसने टेन हंड्रेड मीटर का डिस्टेंस ट्रैवल करा है 10 सेकंड्स के अंदर। अब क्या करना है आपको, उसकी स्पीड निकालनी है। कैसे निकालेंगे, बहुत ही बेटा सिंपल है। क्या करना है आपको, स्पीड का फॉर्मूला याद करना है। Speed is equals to distance upon time. अच्छा, यहाँ पर गिवन क्या क्या है हमें, देखो डिस्टेंस दिया हुआ है क्वेश्चन के अंदर, दूसरा हमें टाइम गिवन है, तो हम इन दोनों चीज़ों को लिख लेते हैं। डिस्टेंस क्या है 100 मीटर, टाइम क्या है 10 सेकेंड्स। इन दोनों चीज़ों को लिख लिया। Speed is equals to distance upon time का फॉर्मूला लिखा दोबारा से। अब डिस्टेंस की जगह डिस्टेंस लिख दो 100 मीटर, टाइम की जगह क्या लिख दो 10 सेकेंड्स। अब 10 वन जा 10, 10 10 जा 100, तो क्या हो जाएगा 10 अपॉन 1 मीटर पर सेकेंड। अब क्या ये जो नीचे 1 लिखा है इसको शो करना जरूरी है? नहीं, तो सिर्फ हम लोग 10 मीटर पर सेकंड भी लिख देंगे तब भी काम चल जाएगा। तो वो जो ऑब्जेक्ट था उसकी स्पीड कितनी होगी, 10 मीटर पर सेकंड। तो आपको मैंने न्यूमेरिकल यानी कि फॉर्मूले के साथ भी करके दिखा दिया, बट आपको समझ में आया या नहीं आया ये कैसे पता चलेगा मुझे? आप में से जितने भी बच्चों को ये समझ में आया फटाफट कमेंट सेक्शन के अंदर इसका आंसर लिखो। कैसे निकालना है आंसर, आपको क्या करना है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। डिस्टेंस की जगह डिस्टेंस लिखना है, अपॉन में टाइम, टाइम की जगह क्या लिखना है 10 सेकेंड्स। तो 200 मीटर अपॉन 10 सेकेंड्स, इसको सॉल्व करना है तो आपकी स्पीड निकल जाएगी। अच्छा, यहाँ पर अलग-अलग जगह पर अलग-अलग तरीके से इस फॉर्मूले को यूज़ करना है। मान लो अगर आपको डिस्टेंस फाइंड करना है तो क्या करोगे, स्पीड इंटू टाइम कर दोगे। टाइम फाइंड करना है तो डिस्टेंस अपॉन स्पीड हो जाएगा। स्पीड फाइंड करनी है तो डिस्टेंस अपॉन टाइम हो जाएगा। क्या सर अभी के लिए हमें ये पढ़ना ज़रूरी है? देखो अभी के लिए आपके शायद से ये एग्जाम में आ सकता है, बट आगे जो बड़ी क्लासेस हैं उनमें तो ज़रूर ही आएगा। ठीक है, अब बात करते हैं स्पीड की। स्पीड भी है वो यूनिफॉर्म हो सकती है और नॉन यूनिफॉर्म हो सकती है, और एवरेज स्पीड क्या होती है ये भी देखेंगे हम। अब यूनिफॉर्म स्पीड का मतलब क्या हो गया? अब जैसे आप थे, आपने एक मिनट के अंदर एक किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करा, फिर दोबारा आपने एक मिनट के अंदर ही एक किलोमीटर का डिस्टेंस दोबारा कवर करा, फिर एक मिनट के अंदर एक किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करा, तो आपकी स्पीड क्या है, कंटिन्यूअसली एक जैसी है, तो उसको बोलते हैं हम लोग यूनिफॉर्म स्पीड। मतलब स्पीड के अंदर कुछ भी बदलाव नहीं आ रहा। Object travels a fixed distance on the time graph, तो फिक्स्ड डिस्टेंस आप ट्रैवल कर रहे हो। जैसे देखो यहाँ पर जीरो से लेके वन, मतलब वन मिनट के अंदर वन किलोमीटर, फिर यहाँ से एक किलोमीटर फिर दोबारा से आपने वन मिनट के अंदर कवर करा है, तो टोटल टू मिनट्स के अंदर टू किलोमीटर कवर कर लिया आपने। तो इस तरीके से हमारी जो स्पीड है वो यूनिफॉर्म स्पीड हो। अच्छा, नॉन यूनिफॉर्म स्पीड के अंदर क्या होता है, मान लो आपने एक मिनट के अंदर एक किलोमीटर कवर करा, फिर दोबारा नेक्स्ट टाइम आप जब अपनी ट्रैवल कर रहे हो तो डिस्टेंस आपने कितना कवर कर लिया, वन मिनट के अंदर टू किलोमीटर, अचानक से आपने टू किलोमीटर कवर कर लिया, तो क्या हो जाएगी आपकी स्पीड कभी घट रही है कभी बढ़ रही है, तो इसको बोलेंगे हम लोग नॉन यूनिफॉर्म स्पीड। देखो यहाँ पर स्पीड अचानक से इंक्रीज हो गई तो इसको बोलेंगे नॉन यूनिफॉर्म स्पीड। ऑब्जेक्ट जो है वो ज़्यादा distance, different different distance cover कर रहा है इन डिफरेंट टाइम गैप्स। फिर एवरेज स्पीड की बात करते हैं। टोटल डिस्टेंस को हम लोग डिवाइड कर देते हैं by total time taken. Object ने जितना टाइम लिया है उसको किससे डिवाइड करना है हमें, total distance is divided by total time taken by the object. अच्छा, मेजरिंग टाइम, टाइम को हम लोग कैसे मेजर करते हैं, जो इस चैप्टर का काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है। बहुत सारे इवेंट्स की हेल्प से हम टाइम को मेजर करते हैं। अभी मैं बात कर रहा हूँ उस जमाने की जब क्लॉक्स वगैरह नहीं हुआ करती थी। हम लोग टाइम को और भी तरीके से मेजर कर सकते हैं। देखो, एक तो तरीका यह है कि हम लोग मॉर्निंग से जब सूरज उग रहा है उस चीज़ से टाइम को मेजर कर सकते हैं कि इस समय अगर सूरज उग गया, ग्रो हो रहा है सूरज, तो मतलब कि सुबह का समय हो गया। रात कैसे डिसाइड कर सकते हैं हम लोग, अंधेरा हो जाए तो डे एंड नाइट की हेल्प से हम लोग डिसाइड कर सकते हैं टाइम का। दूसरी चीज़, मंथ जो है उसको हम लोग मून्स से डिसाइड कर सकते हैं। सर मून्स से कैसे? फेसेस ऑफ मून्स, अगर आपने नहीं पढ़ा तो पढ़ोगे आगे, साइंस में ही पढ़ोगे। तो फेसेस जो है मून्स के वो चेंज होते रहते हैं, मतलब मून भी है वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप का दिखता है हर दिन। तो उस चीज़ से भी हम लोग डिसाइड कर सकते हैं कि आज मंथ कंप्लीट हो गया ये वाला, क्योंकि आज मून का फेस इस तरीके का था। Year, the time the earth takes to complete its one revolution, एक रिवोल्यूशन जितना अर्थ को टाइम लगता है कंप्लीट करने में, तो उसको हम लोग बोलते हैं ईयर। टाइम मेजरिंग डिवाइस और क्लॉक्स। अब हम लोग क्या करते हैं, नए ज़माने के अंदर टाइम मेजरिंग डिवाइसेस और क्लॉक्स का भी इस्तेमाल करते हैं। अच्छा, किसने ये वाली क्लॉक देखी है? इसको पेंडुलम वाली क्लॉक भी बोलते हैं। कमेंट करना अगर आपने ये वाली क्लॉक देखी है तो। ये जो टाइम मेजरिंग डिवाइस या फिर क्लॉक्स है, इनका इस्तेमाल करके हम लोग टाइम को मेजर कर सकते हैं। पीरियोडिक मोशन का कंसेप्ट भी हम पढ़ेंगे, अभी थोड़ी ही देर के अंदर पढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर पीरियोडिक मोशन के अंदर क्या होता है, बार बार टाइम रिपीट होता है। जैसे देखो, ये जो क्लॉक है, क्लॉक है, इस पे अभी नौ बज रहे हैं, फिर कल सुबह दोबारा से नौ बजेंगे, फिर दोबारा शाम को नौ बजेंगे। तो इस तरीके से ये जो इनका मोशन है इसको क्या बोलते हैं, पीरियोडिक मोशन। कुछ क्लॉक ऐसी होती हैं, डिजिटल क्लॉक, आपकी वॉच होगी शायद इस टाइप की। अच्छा, ये तो क्लॉक्स वगैरह की बात हुई, लेकिन पहले ज़माने में, बिल्कुल शुरू के ज़माने में टाइम कैसे मेजर होता था? With the help of sun dial, sand clock, water clock, pendulum clock और क्वार्ट्ज क्लॉक। देखो, सैंड क्लॉक तो इस तरीके की होती है, मिट्टी भर देते थे ऊपर, जितनी देर में मिट्टी नीचे आती थी उससे टाइम काउंट हो जाता था। फिर ये होता था सन डायल, इसको जंतर मंतर है दिल्ली के अंदर, वहाँ पर भी आप देख सकते हो। सन डायल से क्या होता है कि धूप की हेल्प से हम लोग डिटेक्ट करते हैं टाइम को। यहाँ पर ये आप देख रहे हो शेडो क्रिएट होगी और शेडो की हेल्प से हमें टाइम पता चलेगा।
वाटर क्लॉक, पानी से भी क्लॉक बनाई जाती थी। तो इस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट टाइप की क्लॉक्स होती थी। देखो पानी वाली क्लॉक क्या है, यहाँ पर एक ये छोटी सी चीज़ पानी के अंदर डाल दी, फिल हो जाएगी पूरा पानी से, तो उससे हम लोगों को टाइम पता चल जाएगा। Periodic motion of a simple pendulum. अब पेंडुलम की बात करते हैं और उसके पीरियोडिक मोशन की बात करते हैं। देखो जब हम पेंडुलम की बात करते हैं तो वो मूव कैसे करता है, यहाँ से मूव करेगा आगे की तरफ और फिर दोबारा से यहाँ पर मूव करेगा, फिर दोबारा आगे की तरफ मूव करेगा। तो ये वाला मोशन यहाँ से इसने मूव करना स्टार्ट करा, कहाँ, पीछे, फिर पीछे से दोबारा आगे आया। इस मोशन को हम लोग बोलते हैं एक तरीके का पीरियोडिक मोशन। अच्छा, ये जो पेंडुलम है इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें हैं, एक तो बॉब है, ये जो नीचे गोल बॉल जैसी चीज़ दिख रही है ना, इसे बॉब बोलते हैं, ठीक है। It is a metallic ball, या फिर हम इसकी जगह स्टोन भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये एक स्टैंड से कनेक्टेड होती है with the help of a thread और वायर। ये जो आपको दिख रही है ये वायर है और ये फिक्स्ड पॉइंट है जो कि स्टैंड हमारा होता है जनरली। ऑसिलेटरी मोशन की बात करते हैं हम लोग। टू एंड फ्रो मोशन जो होता है पेंडुलम का, इसे बोलते हैं हम लोग ऑसिलेटरी मोशन। देखो ये पेंडुलम आगे गया, फिर पीछे गया, फिर आगे गया, फिर पीछे गया, फिर आगे गया, फिर पीछे गया, इसको बोलते हैं हम लोग oscillatory motion. The bob of the pendulum does not move from center mean position of the pendulum to the extreme position on the other side. Oscillation. When bob moves from its center mean position to its extreme ends, it is said to complete one oscillation. देखो ऑसिलेशन क्या होता है, जब भी ये जो बॉब है, यहाँ पर आपको दिख रहा है ना, ये जो नीचे बना हुआ है, this is known as bob. ये यहाँ से मूव करके पीछे गया, फिर दोबारा इस पोजीशन पे आया, तो इसको हम लोग बोल देंगे वन ऑसिलेशन। अच्छा, ये एक बार और ऐसे गया, एक बार और आया, तो हम लोग क्या बोल देंगे, टू ऑसिलेशन कंप्लीट हो गए। एक बार और गया, फिर एक बार और आया, तो थ्री ऑसिलेशन। इस तरीके से हम लोग ऑसिलेशंस को काउंट करते हैं। Time period of a pendulum, the time taken by the pendulum bob to complete one oscillation is called its time period. अब यहाँ से यहाँ तक जाने में और फिर वापस आने में कितना टाइम लगा इस बॉब को, उसे ही हम लोग बोलते हैं इसका पेंडुलम का टाइम पीरियड। तो टाइम पीरियड हर पेंडुलम का डिफरेंट होता है, उसके साइज पे डिपेंड करता है, उसके वेट पे डिपेंड करता है। अच्छा, टाइम को हम लोग और स्पीड को कैसे मेजर करते हैं? टाइम को सेकंड्स में, मिनट्स में और आवर्स में मेजर करते हैं। स्पीड को हम लोग मेजर करते हैं मीटर पर सेकंड में, मीटर पर मिनट में, किलोमीटर पर आवर में। तो इन तीन तरीके से हम लोग स्पीड को मेजर करते हैं। अच्छा, स्पीडोमीटर क्या डिवाइस होता है? स्पीडोमीटर की हेल्प से हम क्या कर सकते हैं? It is a device which is which is used in vehicles such as cars, trucks, which measure the speed in kilometer per hour. Kilometre per hour में ये स्पीड को मेजर करता है क्या? स्पीडोमीटर। फिर आता है ओडोमीटर। ओडोमीटर किस चीज को मेजर करता है? Distance travelled by a vehicle in metres और किलोमीटर्स।
कितना एक ऑब्जेक्ट ने डिस्टेंस ट्रैवल करा है। डिस्टेंस के लिए ओडोमीटर, स्पीड के लिए स्पीडोमीटर। याद रखना, इस तरीके से आपने देखा भी होगा कार के अंदर, बाइक्स के अंदर ये प्रेजेंट होता है, स्कूटर के अंदर भी होता है। डिस्टेंस टाइम ग्राफ की बात करते हैं अब हम लोग, और डिस्टेंस टाइम ग्राफ को कैसे बनाना होता है। डिस्टेंस टाइम ग्राफ, आप सबने ग्राफ पेपर से मैथ्स में तो काम करा होगा, लेकिन डिस्टेंस टाइम ग्राफ की हेल्प से हम लोग डिस्टेंस भी शो कर सकते हैं कि एक ऑब्जेक्ट ने कितना ट्रैवल करा है। तो देखो किस तरीके से हमें शो करना है। सबसे पहले तो एक्स एक्सिस मार्क कर लेना है ग्राफ पेपर पे और वाई एक्सिस। अब फॉर एग्जाम्पल हमने वाई एक्सिस की साइड में डिस्टेंस लिख लिया और एक्स एक्सिस की साइड में हमने टाइम लिख लिया। अब ध्यान देना मैं क्या चीज़ कह रहा हूँ, जो वाई एक्सिस है उसका जो एक बॉक्स है that is of 1 centimetre, तो हम ये मान लेंगे कि मतलब कि 1 centimetre is equals to 1 kilometre. और जो एक्स एक्सिस पे हमने टाइम लिखा था उसके अंदर जो मिनट्स में लिखा था हमने टाइम को, वो 1 मिनट हो जाएगा 1 सेंटीमीटर के इक्वल। तो I hope यहाँ पर आपको क्लियर होगा कि किस तरीके से हमें मार्किंग करनी है। इसके बाद हम वैल्यूज़ को मार्क कर सकते हैं डिस्टेंस टाइम ग्राफ के ऊपर, सेट कर सकते हैं वैल्यूज़ को कि कितना किसी ऑब्जेक्ट को टाइम लगा डिस्टेंस को कवर करने में। जैसे यहाँ पर हमने शो करा है तो ये ऑब्जेक्ट ने मूव करना शुरू करा था तो 1 मिनट में ये यहाँ पर पहुंचा, फिर 2 मिनट्स में ये यहाँ पर पहुंचा। अब मान लो 3 मिनट्स में यही ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कवर कर लेता है 4 किलोमीटर्स का, तो हम क्या करेंगे, 4 किलोमीटर्स दे देंगे यहाँ पर। कितनी देर में, 3 मिनट्स में। तो इसको कहाँ पर मार्क करेंगे, यहाँ कहीं पर मार्क कर देंगे, ठीक है, यहाँ पर हम लोग मार्किंग देंगे। तो I hope ये चीज़ अब आपको क्लियर होगी। तो this is the distance time graph, इसे बोलते हैं हम लोग डिस्टेंस टाइम ग्राफ। और याद रखना है आपको बार बार कि जो एक बॉक्स है 1 सेंटीमीटर का वो 1 किलोमीटर के इक्वल है, और यहाँ पर जो एक, एक जो बॉक्स है टाइम का वो 1 मिनट के इक्वल है 1 सेंटीमीटर का बॉक्स, ठीक है। अब बात करते हैं स्पीड को फाइंड करना फ्रॉम डिस्टेंस टाइम ग्राफ। तो स्पीड को कैसे फाइंड करना है, बहुत ही सिंपल है। स्पीड का फॉर्मूला क्या था, डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो अगर हमें स्पीड पता है सबसे पहले तो हमें कैसे फाइंड करनी है speed, final position of the object minus initial position of the object upon time करके हम स्पीड जो है हमारी डिस्टेंस टाइम ग्राफ के अंदर फाइंड कर सकते हैं। Also slope of graph calculate the speed of a distance time graph. The steeper the slope of the graph the more is the speed. तो यहाँ पर ये बताया है कि अगर यहाँ पर जैसा मैंने आपको बताया कि अचानक से जो ऑब्जेक्ट है उसने कितना टाइम कवर कर लिया था, 4 किलोमीटर्स इन 3 मिनट्स। तो यहाँ पर ये जो ग्राफ है ये सीधा बन जाएगा, ऐसे यूं खड़ा होके बन जाएगा, जैसा यहाँ पर है देखो नॉन यूनिफॉर्म वाला, ऐसे यूं ऊपर की पोजीशन में बनेगा ग्राफ।
हम्म, ये रहा, देखो कुछ इस तरीके से ऊपर की तरफ जाएगा। तो ये जो ऊपर की तरफ जा रहा है मतलब कि स्पीड ऑब्जेक्ट की बहुत ज़्यादा है, और अगर ऐसे सीधे सीधे मूव कर रहा है तो ऑब्जेक्ट की स्पीड बहुत ज़्यादा इंक्रीज भी नहीं हो रही, बहुत ज़्यादा डिक्रीज भी नहीं हो रही। ठीक है, तो आई होप अब आपको क्लियर होगा डिस्टेंस टाइम ग्राफ के बारे में। अब बुक की कुछ एक्सरसाइज है जो बच्चे नहीं कर पाते या कंफ्यूज होते हैं, उन्हें हम लोग करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री है, उसके अंदर एक सिंपल पेंडुलम है जिसको 32 सेकेंड्स लगते हैं 20 ऑसिलेशंस को कंप्लीट करने में। हमें टाइम पीरियड फाइंड करना है इस पेंडुलम का। सबसे पहले time taken to complete one oscillation को ही हम लोग बोलते हैं time period of the pendulum. तो अगर हमें टाइम पीरियड निकालना है तो हमें क्या फाइंड करना होगा कि एक ऑसिलेशन कितनी देर में कंप्लीट हो रही है। सबसे पहले कितनी नंबर ऑफ ऑसिलेशंस हमें क्वेश्चन में बताई हैं, 20 ऑसिलेशंस। कितने टाइम में कवर करता है पेंडुलम? 30 सेकंड्स के अंदर। हमें क्या निकालना है कि एक ऑसिलेशन कितने सेकंड्स में कवर हो रही है। क्या करेंगे हम लोग, बहुत ही सिंपल है, time taken upon number of oscillations. Time taken कितना था, 32 सेकंड्स, अपॉन कितनी ऑसिलेशंस, 20। अब ध्यान देना 32 के लास्ट में भी 2 है और 0 है यहाँ पर 20 के लास्ट में भी, मतलब easily this is divisible by 2। तो आप 2 से डिवाइड कर सकते हो या डायरेक्टली यहाँ पर कट भी कर सकते हो। तो आंसर आएगा आपका 1.6 सेकेंड। क्या सर फ्रैक्शन में आंसर लिख सकते हैं हम लोग? नहीं, आपको डेसिमल फॉर्म में ही ये लिखना है आंसर, डेसिमल्स की फॉर्म में। Next, distance between two station is 240 kilometre, question number 4 जो हमारी बुक का है। और ट्रेन को लगते हैं 4 घंटे इस डिस्टेंस को कवर करने में। अब आपको कैलकुलेट करनी है ट्रेन की स्पीड। बहुत सिंपल क्वेश्चन है ये, तो बच्चों वाला क्वेश्चन दे दिया हमें। स्पीड का फॉर्मूला क्या था, डिस्टेंस अपॉन टाइम। हमें क्वेश्चन के अंदर डिस्टेंस कितना बताया है, 240 किलोमीटर, और टाइम कितना बताया है, 4 आवर। हम क्या करेंगे, डिस्टेंस अपॉन टाइम लिख देंगे। जो हमारा डिस्टेंस बताया 240 वो लिख देंगे ऊपर, नीचे हमारा जो टाइम है 4 आवर उसे लिख देंगे। अब इनको डिवाइड कर देंगे, जब हम इसे कट करेंगे ना तो 60 आ जाएगा आंसर। अब कट या तो आप डायरेक्टली ऐसे डिवाइड करके कट कर सकते हो, जिसको भी आता है, जिसको नहीं आता वो सिंपली आप डिवाइड कर लेना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आंसर आपका 60 किलोमीटर पर आवर ही आएगा। Next question number 5, the odometer of a car reads 57321 kilometer when the clock shows the time 8:30 AM. What is the distance moved by the car if at 8:30 AM the odometer reading has changed to, कितनी चेंज हो गई है ओडोमीटर की रीडिंग टू 57336, तो 57,336 किलोमीटर अगर उसकी रीडिंग हुई है तो कैलकुलेट करनी है हमें स्पीड कार की, किसमें, किलोमीटर मिनट में, और साथ में हमें एक्सप्रेस करनी है स्पीड को किलोमीटर आवर में भी, मतलब दोनों तरीके से हमें एक्सप्रेस करनी है। अब क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग जो भी हमें गिवन चीज़ें उन्हें लिखेंगे। हमेशा याद रखना कि गिवन चीज़ें लिखनी होती हैं, मैथ्स में हम करते हैं ना, ऐसा ही करना है। इनिशियल रीडिंग मतलब शुरू की रीडिंग कितनी थी ओडोमीटर की, 57,321 किलोमीटर। फाइनल रीडिंग कितनी थी, 57,336 किलोमीटर।
इनिशियल टाइम कितना था? 8:30 एम, मतलब शुरू किस टाइम पे करा था कार ने चलना? 8:30 एम, फाइनल टाइम 8:50 एम, इतनी देर में यहाँ पर पहुँच गई थी। अब डिस्टेंस जो कार ने मूव करा है इसको कैसे निकालेंगे? सबसे पहले तो जो फाइनल रीडिंग थी ओडोमीटर की, मतलब ये वाली जो रीडिंग है इसको किससे माइनस कर देंगे? इनिशियल, मतलब जब कार शुरू हुई थी तब से, तो माइनस कर देंगे तो हमारा डिस्टेंस निकल जाएगा, दैट इज 15 किलोमीटर। जैसा हमने करा है 57336 माइनस 57321, कितना आ गया? 15 किलोमीटर। अब क्या करेंगे, टाइम कितना लगा कार को ये निकालेंगे। ये भी बहुत सिंपल है, मतलब फाइनल टाइम जिस टाइम पर कार पहुंच गई थी अपनी जगह पर, वहां वाले टाइम को किससे माइनस करेंगे? जब कार ने मूव करना शुरू करा था। 8:30 एम पे शुरू करा था मूव करना और पहुंच कितनी देर में गई थी? 8:50 एम पे, तो 8:50 माइनस 8:30 कर देंगे, दैट इज 20 मिनट्स। अच्छा, 20 मिनट्स को हमें किस में कन्वर्ट करना है? हमें करना है आवर के अंदर कन्वर्ट करना है। तो कभी भी मिनट्स को आवर के अंदर कन्वर्ट करना होता है तो क्या करते हैं, वन अपॉन सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर देते हैं। याद रखना किससे मल्टीप्लाई करना है, वन अपॉन सिक्सटी से। 20 मल्टीप्लाइड बाय वन अपॉन सिक्सटी तो क्या हो गया, वन पॉइंट थ्री आवर्स आ गया, वन बाई थ्री आवर्स आ गया, sorry. Calculation of the speed of the car in kilometre minute क्या होगा, speed is equals to distance upon time होगा। तो हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, डिस्टेंस लिख देंगे, दैट इज 50 किलोमीटर। टाइम कितना था, 20 मिनट्स। इसको कट कर लेंगे तो क्या आ जाएगा, three upon four. Three upon four को आप फर्दर डिवाइड करोगे और डेसिमल्स की फॉर्म में लिखोगे तो zero point seven five kilometre पर मिनट आंसर आ जाएगा। अच्छा, अब इसी चीज़ को किलोमीटर पर आवर में करना है तो क्या करोगे, बहुत ही सिंपल है। हमें पता है कि 1 किलोमीटर पर मिनट को क्या आ जाएगा, 1 किलोमीटर पर मिनट ऐसे आ जाएगा। अब 1 kilometre, 1 kilometre by one upon sixty hour, तो वन अपॉन सिक्सटी आवर कर लेंगे तो 60 किलोमीटर पर आवर हो जाएगा। तो इस वजह से हमारा जो आंसर है 0.75 किलोमीटर पर मिनट को किससे मल्टीप्लाई करना है, अ, 60 multiplied by 0.75 kilometre per hour. Simply क्या करना है, कभी भी आपको किलोमीटर पर मिनट को किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करना है तो 60 से मल्टीप्लाई कर लेना। 60 से मल्टीप्लाई कर लिया तो 45 किलोमीटर पर आवर हमारा आंसर आ गया। तो यहीं पर जो हमारा ये क्वेश्चन है सॉल्व होता है। अब होमवर्क के लिए आपके लिए ये वाला क्वेश्चन है। हमने न्यूमेरिकल्स के साथ इस चैप्टर को समझा। ये जो चीज़ आपने अभी ऊपर करी है इन्हें ही हम लोग बोलते हैं न्यूमेरिकल। अब आप बड़ी क्लासेस में आ गए हो तो एक दो चैप्टर्स में ये आपको करने पड़ेंगे, फिर नाइन टेंथ में बहुत अच्छे से ये पढ़ने को मिलेंगे। तो see you in the next video. जब तक के लिए आप चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लो, साथ में जो ज्वाइन का बटन है उस पर क्लिक करके मेंबर बन जाओ। अगर आपको नोट्स चाहिए, सैम्पल पेपर चाहिए, मतलब इस चैप्टर से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, न्यूमेरिकल्स हैं जो एग्जाम में आ सकते हैं, या फिर वो, वो थ्योरी वाले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो पेपर में आ सकते हैं, वो सब सैम्पल पेपर के अंदर हैं। शाउट आउट चाहिए, शाउट आउट भी मिलेगा जो भी मेंबर बनेगा उसे। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, सिम-, सिंपली सब्सक्राइब के साथ में ज्वाइन के बटन पे क्लिक करके मेंबर बनना है। See you in the next video, bye bye till then. MANNU KA GYAN लेते रहो।